Hello and welcome back dear student. जैसा कि लास्ट सेशन में हम लोगों ने स्टडी किया था, Data manipulating लैंग्वेज के बारे में स्टडी किया था कि आपके दो डिफरेंट लैंग्वेज होती हैं DATABASE से इंटरेक्ट इंटरेक्शन के लिए, डीडीएल और डीएमएल, और उनकी रेस्पेक्टिव कमांड्स भी मैंने समझाई थी कि किस तरीके से आप उनका यूज कर सकते हैं DATABASE को क्रिएट करने के लिए, DATABASE से इंफॉर्मेशन रिट्रीव करने के लिए, नई इंफॉर्मेशन DATABASE में इंसर्ट करने के लिए, अपडेट करने के लिए, किसी भी रिकॉर्ड को डिलीट करने के लिए, इन सब के लिए रेस्पेक्टिव कमांड्स और स्टेटमेंट्स हम लोगों ने डिस्कस किए थे। सो लास्ट सेशन से आप सभी से एक क्वेश्चन है कि आपको डीडीएल और डीएमएल, जो दो लैंग्वेज मैंने बताई थी आप लोगों को, डीडीएल और डीएमएल, उनका पूरा नाम, फुल फॉर्म आपको कमेंट बॉक्स में लिख के मुझे बताना है। आज का सेशन शुरू करते हैं। आज हम लोग सीखने वाले हैं क्रिएटिंग ए DATABASE ऑब्जेक्ट, यानी कि मैनिपुलेशन हम लोग तब कर पाएंगे जब हम कोई DATABASE को क्रिएट करेंगे। सो आज हम सीखेंगे कि फर्स्ट टाइम जब आप DATABASE क्रिएट करते हैं तो किस तरीके से आपको प्रोसीजर फॉलो करना है, वो आज हम लोग सीखने वाले हैं। सो, जो आपका ओपन ऑफिस है, ओपन ऑफिस बिल्कुल वैसा ही है जैसा लिबर ऑफिस होता है या फिर आपका मैं कहूँ एम एस एक्सेस होता है। इन सिमिलर मैनर ओपन ऑफिस होता है। इसका फ़ायदा क्या है ओपन ऑफिस का, ये ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है, इसको परचेज करने के लिए आपको कोई चार्ज नहीं देना होता है, फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल होता है। और जो इसके सिमिलर जो सॉफ्टवेयर्स हैं आप उनका भी यूज कर सकते हैं DATABASE क्रिएट करने के लिए। आप लिबर ऑफिस पे भी कर सकते हैं, बट आपके सिलेबस में स्टिल ओपन ऑफिस ही है। ओके, सो ओपन ऑफिस जो आपका सॉफ्टवेयर है वो फ्रीली अवेलेबल है और आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं, सिंपल गूगल पे सर्च करके भी कर सकते हैं। दूसरा मैं लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा, वहाँ पे जाके भी आप ओपन ऑफिस को अपने सिस्टम में इंस्टॉल कर सकते हैं, राइट। सो ओपन ऑफिस में वो सारे ऑप्शंस होते हैं जो आपके डिफरेंट लिबर ऑफिस में या फिर और सॉफ्टवेयर्स में होते हैं। जब आप फर्स्ट टाइम ओपन करते हैं, आपके पास विंडोज एट से पहले के वर्जन है तो आपके पास ऑप्शन बिल्कुल ऐसे ही मिलेंगे जैसा मैं बता रहा हूँ। हो सकता है वेरी कर सकता है अगर आपका विंडो एट के बाद है तो सिंपल आपको जैसे कि विंडो एट के बाद जो सर्च करने का तरीका है आपका किसी भी सॉफ्टवेयर को, वो सर्च बार नीचे होता है, उसमें आप नाम लिखते हैं और आपका अपीयर हो जाता है सॉफ्टवेयर, रिलेटिव सॉफ्टवेयर अपीयर हो जाते हैं। या फिर वहाँ पे जो नीचे बॉटम में जो स्टार्ट बटन होता है, स्टार्ट बटन पे क्लिक करो तो सारे के सारे सॉफ्टवेयर्स आपको स्क्रीन पे नज़र आ जाते हैं। तो दोनों तरीके हैं आपके पास में। ओके, नाउ अगर मैं बात करूं जो आपके विंडो एट से पहले के वर्जन है उनमें आप स्टार्ट बटन पे जाते हैं, प्रोग्राम्स में जाते हैं तो आपको ओपन ऑफिस ओ आर जी जो भी आपका वर्जन है वो आपको वहाँ पे शो होता है और आप उस पर क्लिक कर देते हैं तो आपके पास ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाता है। ओके, नाउ दूसरा क्या है, जब आपने इंस्टॉल कर ही रखा है आपके सिस्टम में तो उसका शॉर्टकट भी आपके डेस्कटॉप पे बन जाता है, तो शॉर्टकट पे भी डबल क्लिक करके आप इसको ओपन कर सकते हैं। जब शॉर्टकट पे डबल क्लिक करते हैं देन आपके पास बिल्कुल ऐसा इंटरफेस आपके नज़र आता है। यहाँ पे देखिए आप टेक्स्ट डॉक्यूमेंट क्रिएट कर सकते हैं, आप spreadsheet यानी कि आप जो अपना कैल्सी है उसको यूज कर सकते हो। यहाँ पे प्रेजेंटेशन, इम्प्रेस का भी ऑप्शन है, ड्राइंग का ऑप्शन है, DATABASE का ऑप्शन है, फॉर्मूला का ऑप्शन है, टेम्पलेट्स हैं। तो ये आपके पास डिफरेंट टूल्स हैं जिनकी हेल्प से आप डिफरेंट डिफरेंट वर्क कर सकते हैं, डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड, प्रेजेंटेशन से रिलेटेड, spreadsheet से रिलेटेड, राइट। ये बिल्कुल वैसे ही सॉफ्टवेयर हैं जो हम लोगों ने लिबर ऑफिस में स्टडी किए हैं। नाउ जो अब हमें यूज करना है दैट इज़ योर DATABASE. हमें कौन सा ऑप्शन यूज करना है, DATABASE ऑब्जेक्ट्स पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे ये आपका दूसरा ये बताया है कि अगर आप प्रोग्राम्स के अंदर इस पर क्लिक करते हैं, direct open office base select करते हैं, देन ये आपके पास ये विंडो ना आके आपके पास डायरेक्ट ऐसी विंडो आ जाएगी जो open office base की विंडो होती है ये। ओके, दूसरा आप जैसा कि मैंने कहा उसमें ओपन करने के बाद DATABASE पे क्लिक कर दीजिए तो आपके पास इस तरीके का इंटरफेस नज़र आएगा आपको। नाउ जैसे ही आपका ये DATABASE विजार्ड ओपन होता है, यहाँ पे वो आपसे पूछता है what do you want to do, और आपको सेलेक्ट करना है क्रिएट ए न्यू DATABASE. इस पे रेडियो बटन जो बने हुए हैं आगे, रेडियो बटन्स में क्या होता है, आप दो या तीन बने हैं तो उनमें से सिर्फ एक ही सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे दो बने, दो में से कोई एक सेलेक्ट कर सकते हैं। तो आपको क्या सेलेक्ट करना है, क्रिएट न्यू DATABASE, क्योंकि हम नया DATABASE क्रिएट कर सकते हैं। नीचे है ओपन एंड एग्जिस्टिंग DATABASE. इसका यूज कब होता है, जब आपने कोई DATABASE बना लिया है और उसके बाद कभी दोबारा आपको ज़रूरत पड़ती है कि उस DATABASE में कोई चेंज करना है, तो वो जो एग्जिस्टिंग आपने बना रखा है उसको आप यहाँ से ओपन कर सकते हो, ओपन एंड एग्जिस्टिंग DATABASE से, और आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे आपके पास जो नेक्स्ट आपका इंटरफेस आएगा वो कुछ ऐसा नज़र आएगा, राइट। यहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन पूछेगा आपसे, do you want to wizard to register the database in open office, तो आपको येस करना है। विजार्ड से क्या होता है, आपको आसानी हो जाती है, ठीक है। स्टेप वाइज स्टेप आपके पास में चीज़ें होती हैं, आपको सिर्फ स्टेप्स फॉलो करना होता है और आपका काम आसान हो जाता है। तो आप विजार्ड से करेंगे, यहाँ पे आप येस कर देंगे और after the database file has been save, do you want to, what do you want to do, open the database for editing. ये आपका ऑप्शन होता है। ये जो चेक बॉक्स है आप दोनों को भी, दोनों पे भी क्लिक कर सकते हो एक साथ, ठीक है। इसमें क्या होता है, अगर आपने सेलेक्ट किया है open the database for editing, इसका मतलब क्या है, जैसे ही आप अपना DATABASE क्रिएट कर लोगे तो वो आपका नया जो DATABASE आपने बनाया है वो ऑटोमेटिकली ऑन ओपन हो जाएगा।
ओके, काम करने के लिए, एडिटिंग करने के लिए ओपन हो जाएगा। अगर आप इसको सेलेक्ट नहीं करोगे तो आपको दोबारा से उसमें जाके ओपन एग्जिस्टिंग वाला जो मैंने ऑप्शन बताया था वहाँ पे जाके आपको अपने डेटा DATABASE को दोबारा से ओपन करना पड़ेगा। तो दोबारा से काम ना करना पड़े, वापस से मुझे स्टार्ट प्रोग्राम में नहीं जाना पड़े, वापस से बेस ओपन नहीं करना पड़े, इसलिए मैं क्या करूँगा यहाँ पे open the database for editing पे सेलेक्ट करूँगा, देन आपका फिनिश करूँगा। उससे क्या होगा, जैसे ही आप फिनिश बटन पे क्लिक करेंगे तो सेव एज डायलॉग बॉक्स आ जाएगा आपके सामने। आप अपने DATABASE का ये नाम यहाँ पे लिखेंगे। फॉर एग्जांपल आपने DATABASE का नाम लिख दिया सैम्पल, तो वो आपका सैम्पल नाम से DATABASE क्या हो जाएगा, सेलेक्ट हो जाएगा, वो सेव हो जाएगा। सेव बटन पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप सेव बटन पे क्लिक करेंगे तो देखिए ये आ गया आपका, आपने सैम्पल नाम दिया है तो टाइटल बार पे यहाँ पे लिखा हुआ मिलेगा आपको sample dot O D B. Dot O D B extension होता है, याद रखना, पूछा जा सकता है। Dot O D B open database का आपका जो एक्सटेंशन होता है वो डॉट ओ डी बी होता है। सैम्पल नाम से क्या, इसलिए सैम्पल यहाँ पे आ गया। ये बिल्कुल वैसा ही है, टाइटल बार है, मिनिमाइज मैक्सिमाइज क्लोज का बटन है, नीचे मेन्यू बार है, फिर आपके स्टैंडर्ड बार है जिस पे शॉर्टकट्स बने हुए हैं, और ये आपका इंटरफेस होता है जिसमें आपके पास डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस होते हैं। पहला ऑप्शन टेबल का है, क्वेरी करने का ऑप्शन है, यहाँ पे फॉर्म बनाने का ऑप्शन है, रिपोर्ट बनाने का ऑप्शन है, और यहाँ पे जो टास्क होते हैं रेस्पेक्टिव टेबल के रेस्पेक्टिव टास्क क्या करने हैं, क्वेरी करेंगे तो क्वेरी के रेस्पेक्टिव टास्क यहाँ पे शो होंगे, फॉर्म ओपन करेंगे तो फॉर्म के रेस्पेक्टिव टास्क यहाँ पे ओपन होंगे, क्या क्या आप उस पर फिलअप कर सकते हैं। सो, ये जो आपका इंटरफेस नज़र आ रहा है इसमें ये सारी चीज़ें हम लोग इंडिविजुअली स्टडी करेंगे कि टेबल कैसे बनाई जाती है, क्वेरी कैसे की जाती है, फॉर्म कैसे बनाया जाता है, रिपोर्ट कैसे बनाई जाती है, इन सब पे डिस्कशन हमारा होगा। सो टिल देन आप स्टडी करते रहिए। अगर आपको कोई डाउट आता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के मेरे से पूछ सकते हैं। होप कि आपको सेशंस इंटरेस्टिंग लग रहे हैं और इसके प्रैक्टिकल सेशंस होंगे तो आपका जो क्वेरीज हैं वो और ज़्यादा रिजॉल्व हो जाएंगी, आपको डाउट्स नहीं रहेंगे। कीप स्टडिंग, कीप वॉचिंग, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए सच दैट मैक्सिमम स्टूडेंट्स को इसका फ़ायदा मिले। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। Thank you.